Hello everyone, voice clear है? एक बार फटाफट बता दीजिए। बच्चे पूछ रहे हैं सर आज कौन सी क्लास है, क्योंकि इसमें हो सकता है कि कुछ आज है ये क्लास जो मैं स्टार्ट करने जा रहा हूं semester 5 के लिए, और semester 5 में management account. Very very good evening to all of you. Voice clear है सभी स्टूडेंट को बता दीजिए फटाफट से। Clear voice? Yes sir. चलिए, तो <clears throat> फाइनेंशियल मैनेजमेंट की क्लास साढ़े सात बजे है। अभी पहले मैनेजमेंट की है semester 5 के लिए, तो जो बच्चे कोई अगर दूसरे कोर्स में ज्वाइन हो गए हों तो मैं पहले क्लियर कर दूं आपको कि आज की क्लास में हम जो स्टार्ट करने जा रहे हैं that is semester 5। अब semester 5 में एनईपी वाले बच्चों के लिए है और ये सीबीसीएस वाले भी हो सकते हैं, सीबीसीएस वाले प्रोग्राम वाले हो सकते हैं। ये प्रोग्राम हो या फिर ऑनर्स हो, पी और एच लिख देता हूं मैं, प्रोग्राम ऑनर्स। इसमें एक सब्जेक्ट है आपका मैनेजमेंट अकाउंट, जो कि आपका कोर सब्जेक्ट है। आप चाहे sol के स्टूडेंट हो, चाहे एनसी वेब के स्टूडेंट हो, चाहे आप रेगुलर कॉलेज के स्टूडेंट हो, आपके पास ये सब्जेक्ट कोर है तो इसका मतलब ये सब्जेक्ट आपको मिलना ही मिलना है, ये सब्जेक्ट आपको मिलना ही मिलना है। सर अब थोड़ा सा हम इसके बैकग्राउंड की बात कर लेते हैं क्योंकि आज syllabus डिस्कस करेंगे। तो मैनेजमेंट अकाउंट, मैनेजमेंट का मतलब क्या होता है? मैनेजमेंट का मतलब क्या होता है? मैनेजमेंट का मतलब अगर मैं हिंदी में कहूं तो संभालना किसी चीज को, ऐसा ही होगा, संभालना, संभालना किसी चीज को, केयर करना, किसी चीज को अच्छे तरीके से रखना। तो हम मैनेजमेंट में क्या, किस चीज की मैनेजमेंट करेंगे? हम मैनेजमेंट करेंगे किसकी? बिजनेस की मैनेजमेंट करेंगे। इस हमें इस सब्जेक्ट के अंदर किसका मैनेजमेंट सिखाया जाएगा? बिजनेस का मैनेजमेंट। आप अपने स्टडी का करते हो तो स्टडी का मैनेजमेंट हो गया। आप अपने अगर वर्कआउट करते हो, जिम वगैरह जाते हो आप, तो आपका वर्कआउट का मैनेजमेंट हो गया, टाइम मैनेजमेंट हो गया। लेकिन हम इसमें बिजनेस की मैनेजमेंट की बात करेंगे और बिजनेस में भी किसकी मैनेजमेंट? प्रोडक्शन की मैनेजमेंट।
सर प्रोडक्शन का मैनेजमेंट का मतलब एक तरीके से मैं संभालना के साथ साथ मैं बोल सकता हूं कि फैसला भी है, फैसला लेना। आप बिजनेस में मैनेजमेंट किससे रिलेटेड सीखोगे? आप सीखोगे प्रोडक्शन से। अब प्रोडक्शन में क्या फैसला लोगे कि इस प्रोडक्ट को बनाए या ना बनाए। अभी मैं एक आपसे सिंपल सा क्वेश्चन पूछता हूं, आप बताइएगा। मान लो कि सैमसंग, सैमसंग और एक एप्पल है। अब जो एप्पल का मोबाइल फोन है, मुझे बताइएगा इसका डिस्प्ले कौन बनाता है? एप्पल के मोबाइल फोन का डिस्प्ले कौन बनाता है? आपने बहुत बार सुना भी होगा, कहीं ना कहीं देखा भी होगा। और सैमसंग के मोबाइल फोन का डिस्प्ले कौन बनाता है? मुझे कमेंट में जवाब दीजिए, मैं देखता हूं कितने बच्चे अवेयर हैं इससे कि एप्पल मोबाइल है उसका मोबाइल फोन का डिस्प्ले कौन बनाता है। बताइए फटाफट कमेंट में, जितने बच्चों को पता है। देखते हैं, कमेंट में लिखना पड़ेगा आपको, तभी देखो समझ में आएगा। जितने भी स्टूडेंट हैं, अर्नव, तनिष्क, प्रथम, हिमांशु, अमित, सोनम, ईशा, ज्योति, फटाफट आप सभी स्टूडेंट कमेंट करिए कि एप्पल मोबाइल का डिस्प्ले कौन सी कंपनी बनाती है। एप्पल खुद बनाता है या किसी और से बनवाता है? सर एप्पल का सैमसंग बनाता है। आदित्य ने सही जवाब दिया, गौरव ने भी बोला सर सैमसंग, ईशान ने भी बोला सर सैमसंग ही बनाता है इसका। अब काफी बच्चों को इसके बारे में नॉलेज है, तो काफी ज्यादातर बच्चों ने सैमसंग ही बताया, सैमसंग का डिस्प्ले सैमसंग ही बनाता है। बिल्कुल आदित्य ने बिल्कुल सही बोला। हुआ ये था, हुआ क्या, एप्पल कंपनी, एप्पल कंपनी आपको पता है अच्छे से कि ये कंपनी कहीं ना कहीं सैमसंग से तो बड़ी कंपनी है। एज अ नेटवर्थ की बात करें तो एप्पल कंपनी एक बार डिस्प्ले बनाने बैठी, डिस्प्ले बनाने बैठी तो इस डिस्प्ले का कॉस्ट जो आ गया उनका, लेट्स सपोज एग्जांपल के बीस हजार रुपए इसका कॉस्ट आ गया डिस्प्ले बनाने का। अब बनाने बैठी और इसमें सारा R and D, research and development जो भी है वो सारी टीम लगी, और उसके बाद उसने बीस हजार रुपए का एक डिस्प्ले तैयार करा एप्पल ने, और उतनी अच्छी भी नहीं बन पाई। बोले यार हमारा एक्सपर्टीज तो डिजाइनिंग में है और हमारा कोई और एक्सपर्टीज है, डिस्प्ले में बन नहीं पा रही। सैमसंग बहुत सालों से डिस्प्ले पे काम कर रहा था, तो इसके डिस्प्ले के अंदर बहुत एक्सपर्टीज थी। हमने सैमसंग को, यानी एप्पल ने सैमसंग को अप्रोच किया। क्या अप्रोच किया, यार मेरा ये है फोन और ऐसा मुझे कुछ क्वालिटी, ऐसा कुछ फीचर, ऐसा कुछ डिस्प्ले चाहिए, तो आप मुझे बताओ कि इसका जब डिस्प्ले लग, बना के दोगे कितने का दोगे।
हम आपसे बहुत बल्क क्वांटिटी में खरीदेंगे, एक दो क्वांटिटी की बात नहीं है, बल्क क्वांटिटी में खरीदेंगे। तो सैमसंग ने सब कुछ देखा, एक बना के उसको तैयार करके दिया और इससे बेहतर डिस्प्ले तैयार करके दिया। इन्होंने बोला कि मैं पंद्रह हजार रुपए में बना दूंगा, पंद्रह हजार रुपए में बना दूंगा। अब मैंने बताया मैनेजमेंट करना है आपको, आप मैनेजमेंट करने जा रहे हो प्रोडक्शन से रिलेटेड, तो आपका मैनेजमेंट क्या कहता है कि आप इस डिस्प्ले को सैमसंग से बनवा लेना चाहिए या एप्पल को खुद बनाना चाहिए। तो आपका जवाब होगा कि इसे एप्पल को खुद नहीं बनाना चाहिए, इसको किससे बनवा लेना चाहिए, सैमसंग से बनवा लेना चाहिए। तो ये आपने क्या लिया, एक फैसला लिया। तो उसके बाद से एप्पल कंपनी किससे बनवाने लग गई सारी के सारे डिस्प्ले, सैमसंग कंपनी से। तो ऐसे ही कुछ फैसले लिए जाएंगे इस चैप्टर के अंदर, इस सब्जेक्ट के अंदर हमें सिखाया जाता है कि मैनेजमेंट प्रोडक्शन करें या ना करें, कब हमारे ब्रेक इवन पॉइंट आ जाएगा, कब हमें अपने बिजनेस को बंद कर देना चाहिए, कब हमें बिजनेस को रन करना चाहिए, बिजनेस के अंदर अगर कोई चीजें कम हो रही है तो किस हिसाब से कम हो रही है, प्रोडक्शन में हमारा कॉस्ट ज्यादा बढ़ रहा है तो कौन से कंपोनेंट्स ऐसे हैं जो कि कॉस्ट हमारा ज्यादा बढ़ रहा है। तो वो सारी चीजें हम इस सब्जेक्ट के अंदर सीखेंगे। जो मैंने थोड़ा सा ओवरव्यू दिया मैनेजमेंट का मतलब क्या है, इसके syllabus के ऊपर डिस्कस करें तो इसके हर बार की तरह जैसे आपका पता है दिल्ली यूनिवर्सिटी और बाहर के भी यूनिवर्सिटी जो बच्चे हैं उनके लिए भी रहता है कि भैया आपके पांच यूनिट होता है। पहला यूनिट जो है that is आपका इंट्रोडक्शन ऑफ मैनेजमेंट। कोई भी किताब कोई भी सब्जेक्ट उठा लो, पहला यूनिट भाई साहब यही होता है इंट्रोडक्शन उस सब्जेक्ट का पूरा। ये आपके दस नंबर का आएगा आपके एग्जाम में, और ये हमेशा पहला यूनिट जो है ये रहेगा थ्योरी का। आपके एग्जाम में टेन मार्क्स का आएगा अगर आपका हंड्रेड का पेपर आता है उसके हिसाब से, और ये टेन मार्क्स का आपके एग्जाम में आने वाला है। इसके बाद यूनिट नंबर टू है जिसमें दो चैप्टर है, एक है बजटरी कंट्रोल चैप्टर और एक है स्टैंडर्ड कॉस्टिंग। भाई साहब यूनिट नंबर टू चालीस नंबर का है, यानी अकेला ये यूनिट आपको पास करा देगा। तो कितने इसके अंदर यूनिट में है, दो, एक बजटरी कंट्रोल और एक है यहाँ पे स्टैंडर्ड कॉस्टिंग। ये जितने भी मार्किंग स्कीम मैं आपको बता रहा हूं, आपसे मैं डिस्कस कर रहा हूं as per the Delhi university के जो syllabus मेंशन है उसके अकॉर्डिंग मैं आपको बता के चल रहा हूं। इसके बाद एक है मार्जिनल कॉस्टिंग, सर ये अकेला बीस नंबर का चैप्टर है। इसके बाद सर डिसीजन मेकिंग एक अलग चैप्टर है, ये भी बीस नंबर का चैप्टर है। इसके बाद performance and measurement relevant costing है, ये भी आपका दस नंबर का। एक मजे की बात बोलूं तो ये मैनेजमेंट अकाउंट कहीं ना कहीं आपको कॉस्ट अकाउंट का थोड़ा सा टच होता है। बहुत सारे यूनिवर्सिटी में एडवांस कॉस्ट अकाउंट होता है तो एक कॉस्ट का पार्ट ही माना जाता है। तो हम अब इसे पढ़ने जा रहे हैं किसमें, semester 4 में कॉस्ट पढ़ा, semester 5 में <coughs> हम पढ़ने जा रहे हैं अब मैनेजमेंट अकाउंट, ठीक है सर। इसको एक बार du वालों ने क्या लिखा है, क्योंकि अक्सर बच्चे ना syllabus को देख के कंफ्यूज होते हैं, तो मैं एक बार syllabus को क्लियरिटी दे दूँ कि किस किस चैप्टर में मैंने इसको पाँच चैप्टर में डिवाइड कर दिए हैं। जैसे कि कौन कौन से चैप्टर में, जैसे चैप्टर नंबर वन हो गया ये, चैप्टर नंबर टू हो गया ये, चैप्टर नंबर थ्री हो गया ये, और चैप्टर नंबर फोर हो गया ये, और चैप्टर नंबर फाइव हो गया ये। इस तरीके से मैंने डिवाइड कर दिया है। लेकिन दिल्ली यूनिवर्सिटी syllabus को कैसे एक्सप्लेन करता है, एक तो ये मार्किंग वाइज है। थ्योरी में क्या-क्या पढ़ेंगे हम सर, थ्योरी के अंदर हम पढ़ेंगे अकाउंटिंग की meaning, objective, nature, management accounting का स्कोप, तो ये पूरा का पूरा थ्योरी हो गया सर, ठीक है। Budgetary control, budgetary control and standard costing, तो देखो बजटरी कंट्रोल ए सेक्शन है और बी सेक्शन है, तो ये चैप्टर नंबर मैं इसको शुरू से ले लेते हैं। थ्योरी का एक नंबर चैप्टर और ये दो नंबर चैप्टर और ये तीन नंबर चैप्टर। तो सर इसके अंदर क्या-क्या होने वाले हैं, बजटरी कंट्रोल में बजट बनाते हैं स्पेशली कि हम प्रोडक्शन को बनाने में कितनी कॉस्टिंग आ रही है। जैसे कि आपने फाइनेंशियल मैनेजमेंट के अंदर कैश बजट किया था ना, तो वो कैश बजट यहां भी दोबारा पढ़ने को मिलेगा आपको। तो बजटरी कंट्रोल में क्या है, concept of budget, budget and budgetary control, objective, आपका मटेरियल लिमिटेशन, ये तो थ्योरी की बात कर रहा है, फंक्शन, फ्लेक, अब स्टार्ट यहां से है, फिक्स एंड फ्लेक्सिबल बजट आपको करना है, ये प्रैक्टिकल है। इसके बाद different approaches, zero base budget, आपका परफॉर्मेंस, तो ये हमारा पूरा का पूरा देखा जाए तो ये प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है। स्टैंडर्ड कॉस्टिंग देखा जाए तो सबसे बड़ा चैप्टर जो आपके syllabus में कोई है तो that is a standard costing, और थोड़ा सा ये टफ माना जाता है, इसलिए जनरली मैं एंड में कराता हूं बच्चों को ये, ताकि बच्चों को याद रहे। लेकिन अब कोई बात नहीं, हम सीक्वेंस में भी कर सकते हैं। इसके अंदर हमें वेरिएंसेस देखने हैं सर कि हमारे किस वजह से, किस रीजन से, जैसे कि मेरा पिछली बार कॉस्टिंग बढ़ गई है, तो कॉस्टिंग मतलब मैं दो रुपए का सोच रहा था एक यूनिट बनेगा, बन गया वो सवा दो रुपए का। तो ऐसे कौन से कंपोनेंट्स थे, प्राइस मटेरियल का बढ़ा उसकी वजह से हुआ, या लेबर का बढ़ा या उसकी वजह से हुआ, या दोनों का बढ़ा उसकी वजह से हुआ, तो किस वजह से प्राइस बढ़ रहा है वो हम सीखते हैं स्टैंडर्ड कॉस्टिंग में। तो ये हमारा यहाँ पे सीखा जाएगा। आ, कहना है सर गुड इवनिंग सर, अभी तक आपने क्या बताया है, क्लास करने में हो गए हैं, क्लास ज्वाइन करने में लेट हो गया। अभी बस मैं जस्ट एक syllabus डिस्कस कर रहा हूं और आज का एजेंडा हमारा syllabus का ही है, ठीक है। तीन चैप्टर हो गए, देखिए चौथा चैप्टर मार्जिनल है, हालाँकि इसके अंदर दो चैप्टर इंक्लूडेड है। मार्जिनल में एक चैप्टर है हमारा कॉस्ट प्रॉफिट वॉल्यूम एनालिसिस, जिसको मैं इसको बड़े प्यार से मैं पीवीआर प्रॉफिट वॉल्यूम रेशियो के नाम से भी जाना जाता है। वो पीवीआर नहीं है, ये PVR cost profit volume ratio, CVP भी बोल देते हैं, वैसे प्रॉफिट वॉल्यूम रेशियो भी बोला जाता है, ठीक है। अब इसके बाद इसके अंदर और क्या है, ये देखो यहाँ पे कह दिया इसने प्रॉफिट वॉल्यूम रेशियो कह दिया। इसके साथ यहाँ पे एक चैप्टर आ जाता है ये, that is a marginal costing.
मार्जिनल कॉस्टिंग, ये एक चैप्टर हो जाता है। तो ये दो चैप्टर को मिला के ये यूनिट है मार्जिनल, एक है पीवीआर, एक है मार्जिनल कॉस्टिंग। सर कितने नंबर का यूनिट है? सर ये 20 नंबर का सवाल आएगा ही आएगा एग्जाम में, क्योंकि यूनिट ही इतने का है। डिसीजन मेकिंग, डिसीजन मेकिंग मतलब फैसला होता है, ये एक ही चैप्टर है। डिसीजन मेकिंग जनरली हम सबसे लास्ट में करते हैं। क्या वजह है सबसे लास्ट में करने का? सबसे लास्ट में करने का वजह ये है कि हम डिसीजन मेकिंग को तब तक नहीं कर सकते जब तक ये सारे कंपोनेंट्स हमें पता नहीं चल जाए, तभी हम एक फैसला लेंगे। इस चैप्टर के अंदर मार्जिनल कॉस्टिंग भी आ जाएगा, बजटरी भी आ जाएगा, इससे पीवीआर भी आ जाएगा, सारे चैप्टर के ऊपर बेस्ड डिसीजन लिया जाएगा। इसके बाद आपका परफॉर्मेंस कॉस्टिंग, जिसके अंदर रिस्पॉन्सिबिलिटी है, बहुत छोटा सा चैप्टर, एक दिन का चैप्टर है। तो मान के चलो जो दो चैप्टर, और इस चैप्टर को मैंने जो डिवाइड किया है अभी तक, मैं अपने जैसे पढ़ाऊंगा वो ये रहा। आपको बता दूं कि जो हम पढ़ने वाले हैं, सबसे पहले पीवीआर है पहला चैप्टर, हम इसको इसी फॉर्मेट में पढ़ने वाले हैं। पहला चैप्टर हमारा पीवीआर है, फिर बजटरी कंट्रोल है पहला, मैंने थोड़ा सा ऊपर नीचे हो गया एक नंबर, हम छह चैप्टर हैं टोटल हमारे पास। तो हमारा मैनेजमेंट का syllabus बड़ा ही कम है, एक पीवीआर हो गया, एक बजटरी कंट्रोल हो गया, एक मार्जिनल कॉस्टिंग हो गया, स्टैंडर्ड कॉस्टिंग हो गया, डिसीजन मेकिंग हो गया, रेलेवेंट कॉस्टिंग हो गया। तो बहुत ज्यादा बड़ा syllabus नहीं है, लेकिन ऐसा नहीं कि हम क्लासेस को रेगुलर लेंगे। रेगुलर इन द सेंस हमारा जो नॉर्मल डेज रहेगा, हमने डिसाइड किया है सर हम क्लास को क्या लेने वाले हैं sir, M W F, M W F कितने बजे, सिक्स टू अब सेवन थर्टी हो जाए, सेवन मैंने टाइम क्राइटेरिया रखा है जो कि आपका स्टार्ट होगा। अब मुद्दे की बात सर, पढ़ाओगे कैसे और पढ़ेंगे कैसे? आपको मैनेजमेंट अकाउंट पढ़ना है, मैनेजमेंट अकाउंट पढ़ना है। मैनेजमेंट अकाउंट पढ़ने के लिए आपके पास बुक होना चाहिए। मैं बुक से पढ़ाऊंगा हर बार की तरह, और बुक इसलिए मैं करता हूं कि बच्चों को नोट्स वोट्स के चक्कर में पढ़ते हैं। बुक्स कौन सा है सर? इसका है, बुक्स का नाम M N Arora, M N Arora book है। प्लस टेन ईयर, टेन ईयर भी कवर करेंगे इसमें। जैसे हमने फाइनेंशियल मैनेजमेंट का टेन ईयर कवर किया था, उसी तरीके से पूरे टेन ईयर भी कवर हो जाएगा। तो टेन ईयर लेंगे। टेन ईयर किसका रहेगा? शिवदास का। अभी फिलहाल ये बुक्स मार्केट के अंदर नहीं आई है और ना ही अभी टेन ईयर रिलीज हुआ है। हाँ, हफ्ते दस दिन के अंदर हो जाएगा, तो वैसे मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे दूं। आपका एक इनकम टैक्स भी है इसमें और एक आपका बिजनेस इकोनॉमिक्स भी है। बिजनेस इकोनॉमिक्स की क्लास फ्राइडे से स्टार्ट हो जाएगी आपकी। इनकम, इनकम टैक्स की क्लास कल से आपकी स्टार्ट होने वाली है। शाम को रहेगा साढ़े सात से साढ़े नौ, दस जो भी बच जाए आपके, क्योंकि थोड़ी लंबी क्लास चलेगी वो। तो मेरे हिसाब से आपको क्लियरिटी मिल गया होगा कि सर मैनेजमेंट अकाउंट में कितने चैप्टर। सबसे पहले हम करने वाले हैं प्रॉफिट वॉल्यूम रेशियो, उसके बाद करने वाले हैं हम सर मार्जिनल कॉस्टिंग, उसके बाद करने वाले हैं बजटरी, उसके बाद करने वाले हैं स्टैंडर्ड कॉस्टिंग, उसके बाद करने वाले हैं सर हम डिसीजन मेकिंग, और उसके बाद करने वाले हैं रेलेवेंट कॉस्टिंग, रेलेवेंट कॉस्टिंग। अब सबसे पहले देखो चैप्टर को बता दूं, ये चैप्टर कितने का है? ये चैप्टर हमारा 20 नंबर का है। ये चैप्टर कितने का है? ये चैप्टर हमारा 40 नंबर का है। एक पहला चैप्टर थ्योरी, वो तो जस्ट एक इंट्रोडक्शन है जो पहले भी कर सकते हैं। इसके बाद देखा जाए ये चैप्टर आपका आएगा 20 मार्क्स का, और ये चैप्टर आपका आएगा यहाँ पे टोटल देखा जाए तो ये 10 नंबर का। इस तरीके से आपका 100 नंबर का पेपर बन जाएगा, 40 और 20 60 और 20 20 40 20 60 20 80 90 और 10 नंबर का थ्योरी, तो 100 नंबर का इस हिसाब से आपका एग्जाम बन जाएगा। बताइए किसी बच्चे का कोई डाउट? जितने बच्चे लाइव हैं बता दीजिए फटाफट अगर किसी बच्चे का डाउट है। मैंने एक बार आज की क्लास में सिर्फ हम यही डिस्कस करेंगे कि क्या-क्या चैप्टर्स हैं, इसके आपको नोट्स मिल जाएंगे और इसके अंदर मैंने बता दिया कौन-कौन से आपके कितने मार्क्स के आएंगे। ये मैं सारी जो बातें कर रहा हूँ ये दिल्ली यूनिवर्सिटी के syllabus के अकॉर्डिंग बात कर रहा हूँ मैं, बाकी कोई भी अदर यूनिवर्सिटी होगा वहां पे हो सकता है कि ये परसेंटेज डिफरेंट डिफरेंट हो। Sir cost accounting BCom programme का रेगुलर का पेपर बिल्कुल न्यू पैटर्न पे आया था, प्रीवियस पेपर प्रीवियस ईयर से एकदम। देखो पेपर आप कह सकते हो कि न्यू पैटर्न पे आया था, लेकिन पेपर आसान था। ऑनर्स वालों का तो सेम ही आया था, प्रोग्राम वालों का लगभग लगभग थोड़ा सा मतलब सिंपल पैटर्न में आ गया था। सर ये टॉपिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट और मैनेजमेंट अकाउंट डन कॉमन है? नहीं नहीं, फाइनेंशियल मैनेजमेंट के अंदर और मैनेजमेंट अकाउंट में सिर्फ बजटरी में से एक चैप्टर कॉमन है, that is आपका कैश बजट। सर 100 का एग्जाम होगा या 90 का? मैं 100 के हिसाब से लेके चलूंगा कि ये वेटेड है, होगा एग्जाम 90 का ही। तो अगर मैं 10 नंबर बोल रहा हूं तो ये 9 नंबर का पेपर में आएगा, अगर 40 बोल रहा हूं तो ये 36 का पेपर में आएगा। आप इन सभी को 90% से कम कवर्ड कर लेंगे, तो जो पे, क्वेश्चन पेपर में प्रिंट होगा वो ये वेटेज होगा। सर मेरे कॉलेज की टाइम इवनिंग की है। अगर आपके कॉलेज की टाइम इवनिंग का है तो मेरे हिसाब से इवनिंग 6 बजे तक छुट्टी हो जाती है, और ये सिर्फ आ, मान के चलो 10 से 15 दिन का रहेगा, उसके बाद फिर मैं लेट नाइट ही करूंगा इसको, 9 बजे से मैं क्लास को स्टार्ट कर दूंगा मैं। थ्री थ्री सेवन थर्टी है अमित का कहना है। बस आपको कुछ दिनों तक मैनेज करना है। आपका कॉलेज भी कब खुल जाएगा? अगस्त के महीने में खुल जाएगा, और अगस्त के महीने में जब खुलेगा उससे पहले ही मैं टाइमिंग को थोड़ा लेट कर दूंगा आपके लिए। 8 बजे से लगभग मेरा प्लान चल रहा है कि मैं 8 बजे इसको लेके जाऊं। और किसी स्टूडेंट का कोई डाउट?